सब्सक्रेंदो Hello friends अभ data मैं आपके साथ मटर के प्राठी केस्ट पीशेयर करने जा रही हूँ अगर आपको मेरी वीडियो अची ही लगे तो लाइक किजीएगए और साथ में अगर आप मेरे चैनल पर नियू है तो मेरे चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिए साथ में बेल बटन क्लिक कीज़े ताकि मेरी न्यू वीडियो आप तक सबसे पहले पहुचे मटर की पराठे बनाने के लिए और इसे बनाना बहुत ही असंवी तरीक款 पराठे बनाने वाली हूँ बढ़े चैनल पर वाक अ सरी न्यूमा किन दूर्ल है परक उलिया है चाल लिया है और अदचय मचट लिय कोभी इंग से एक चुथाइई गरब मसाला हैं आदा चम्ठ जीर पौडर नमक सुट यहां पर जीर लिए और एक चुथाहई चम्ठ क्यायं संग्ध v那我們 नहीं उआकग तैने नमक शुट पहले को बटलां तो हैं या वन चलाते चैकर नेड़igram है जो कह बाले आप तो श्राइब तुआ हैं नहीं हो चॉप बहुत चलाएं तो दो बहुत चाहिए पेस्ट नहीं बना रहले हैyas डर दर hail पिसना है यह देखिये मटर को मैं ने चॉप कर लिया इस तरह से आप मिक्सी में से चला wal में और आधा अधा करकी मैं आदे मटर ले खाल किया है। मैं ने चॉप कर लेती है।iver thumbs जब से मटर मैं VISी में डाल किशाई मुटर मैं टाल को ड veg चलाना है मिक्सी Hai थोड़ा से चला के फिर रुखना है फिर चला के रुखना है तो इस तरह से मटर ऐसे ही हो जाएंगे बिल्कुल अब इसमें जो हमने यह रखे हैं हरी मिर्च प्याज धनिया के पत्ते अद्रक नहीं डाल रही है और ही मैं इसमें जीरा पाउडर गरम मसाला से काली बिर्श का पाउडर लाल मिर्श का पाउडर ओए इसे अच्छे से मिला लेंगे मिलाने से पहले यहां पर मैंने तढका पैंच छड़ा दिया एक और इसमें मैं इक चमश्टेल डाल रही हूं तेल गरम हो गया है तो मैं गैस बंद कर दूँगी गैस बंद कर दिया है मैंने और सबसे पहले इसमें मैं जीरा डाल रही हूँ इसके बाद जीरा हलका सा पकने के बाद इसमें मैं भूनने के बाद हींग डाल रही हूँ हीम हलकी से भून जाए तो हीम हमारी भून गई है इसमें जो अद्रक लिया था हमने वो डाल रहे है अद्रक को हलका सा भूनने के बाद अद्रक हमारी हलकी सी भूनी है बिल्कुल इसमें डाल देंगे और सभी चीजों को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे मिक्स करने के बाद हमारी स्टफिंग बिल्कुल तयार हो जाएगी आटे में भी हमने नमक डाला हुआ है तो नमक बहुत ही समल के डालना है केवल जितने मटर है उसके अनुसार ही हमें नमक डालना है जैसी स्टफिंग हमने तयार की है कि अच्छे से मिक्स कर लिया और यह स्टफिंग तियार हो गई है मटर की कि स्टफिंग बन जाने के बाद हमें थोड़ा शाटा लेके जैसे हम रोटी की लोई बनाते हैं बिल्कुल उस शेब की लोई बनानी है इस तरीके से और इसकी रोटी बना लेनी है इसकी रोटी बेल लेती हूँ इस तरह की दो रोटिया बनानी है हमें तो एक हमारी बन गई है जैसे नॉर्मल रोटी बनाते हैं हमें हम कुछ शेकी बनानी है तो यह देखिए इतनी मोटी है जैसे हम रोटी बनाते हैं बिल्कुल ऐसी और सेम एक ऐसी और बना लेंगे यहां पर मैं दूसरी वाली भी रोटी बना ले रहे हूं तो यह देखिए सेम सैच की रोटी बन गई है और जो यह स्टपिंग हमने ली है इस वैसे हमें दो से तीन चमाच इस पर डाल देना है और इससे पहला लेंगे चारत दियाक हैं लाएं स्टपिंग से जाधा कम डालने है राधे ना जिए भाँ जाएंगे यह मैंने फैला दिया है और चारो तरफ जो किनारे हैं इसको मैंने छोड़ दिया है मैंने स्टफिंग को अच्छे से चारो तरफ फैला लिया है और गैस पे मैंने तबा गरम होने के लिए तड़ा दिया है और स्टफिंग हमारी निकले नहीं तो यह चारो तरफ से मैंने बहुत अच्छे से दबा दिया एसे और एक बार पलटके भी हम दबा देंगे इस तरीके से यह पराथा यह बिल्कुल पराथा यह देखिये अ अब भी सेख लेते हैं तब गरम हो चुका था तो मैंने पराथा तबीप्यों डाल दिया है और इसे नॉर्मल जैसे आम पराथा सेकते हैं वैसे ही सेख लेंगे एक सिख जाने के बाद इसे बलट देंगे जब तक यह सिख रहा है तब तक मैं दूसरी रोटी बना लेती हूं यह देखिए एक तरब से हलके से शिख चुका है तो इसमें हम तेल लगा लेते हैं तो यहां पर मैंने रिफाइंड हो लिया है आप बटर देशी की किसी चीज का भी यूज कर सकते हैं तेल लगाने के बाद मैं पलट दिया है और दूसरी तरस थे इसी करह से लगा लगा लेंगे sappagagoda किनारे भी थोड़ा से सीक मैंने तरह पराथा ताकर किनारे भी अच्छे सी इस तरह ब्योंतर टीह करें हैंगे पलेंगे एक तरब से सिंह जाने के बाद मैंने इस पलट दिया और यह देखिए कितना अच्छा शिख गया है मेरा प्राथा दुसरी स्वेशी से लिए से निच से थे हमें प्राथा मारा त्यार हो या यह दिख्या है और दूसरा प्राथा बना लेती हूं जैसे हमने पहले प्रोटियां बनाई थी वैसे मैंने रोटी बना ली है और इसमें स्टाफिंग डालेंगे तीन चम्मच इसे अच्छे से फेला लेंगे चार तरफ और किनारों को हम छोड़ देंगे अच्छे से फिला ली आया और दूसरी रोटी इसके पर डाल देंगे जो दूसरी रोटी में लिए और हातों में सुखा अटा लगा इसे हम इस तरह से प्रैस करेंगे ताकि रोटी हमारी अच्छे से पैक्स चिपक चाहे दोनों रोटी आंपस में और इस एक बार पलट लेंगे और दूसरी तरह से पेश तरह से सील कर देंगे तो यह हमारा प्राठा बन चुका है इसको सेक लेते हैं तो यह देखिए मारा प्राठा बन गया है प्राठो को इसी तरह से शेक के हमें सारे प्राठे बना लेने हैं लीजिए फ्रेंड्स हमारे प्राठे मटर के त्यार हो चुके हैं और यह देखिए स्टफिंग और यह खाने में भी बहुत ही टेस्टी है तो आप इसे घर पर ड्राइ कीजिए अच्छा लगने पर फैमिली और फ्रेंड्स में शेयर कीजिए मेरे साथ कमेंट करके भी शेयर कीजिए कि रस्पी आपको कैसी लगी मिलते हैं एक नई रस्पी के साथ नई अपीसोड में ध